तो दोस्तों आईटीआई के तरफ से बहुत ही बड़ी अपडेट्स निकलकर सामने आई है। जी हाँ फ्रेंड्स, जो भी सेशन 20 से 22 के स्टूडेंट है उनका एग्जामिनेशन डेट जारी कर दिया गया है। तो दोस्तों आप लोगों का एग्ज़ाम दिसंबर के महीने में ही होने वाला है। तो दोस्तों आप लोगों का एग्जामिनेशन फॉर्म और एडमिट कार्ड जल्द ही जारी होने वाला है। तो दोस्तों कब से आप लोगों का एग्जामिनेशन होने वाला है और कब से आप लोगों का फॉर्म भराया जाएगा और क्या आप लोगों का यहाँ पे एग्ज़ामिनेशन जो होगा वो किस प्रकार से होगा, तो दोस्तों ये सब सारी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिलेगी, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। यहाँ पे आप लोगों को सारी जानकारी डिटेल में मिलेगी। तो दोस्तों यदि आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि हमारी द्वारा इसी तरह से नॉलेज वीडियो आप लोगों के पास तुरंत पहुँचती रहे। तो दोस्तों बता दूँ कि बिहार आईटीआई या और आईटीआई के अदर आईटीआई के वैसे छात्र जो भी सेशन 20 से 22 में एडमिशन लिए हुए हैं और पढ़ाई कर रहे हैं फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट, उसका एग्ज़ामिनेशन डेट जारी कर दिया गया है। तो आप लोगों को बता दें कि आप लोगों का फर्स्ट नंबर में यहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा कि आप लोगों का फॉर्म कब से भराएगा। तो आप लोगों का बता दें कि लगभग फर्स्ट दिसंबर में आप लोगों का फॉर्म भराना शुरू हो जाएगा। और दोस्तों आप लोगों को फर्स्ट दिसंबर से ही यहाँ पे फॉर्म भराना शुरू हो जाएगा और आप लोगों का जो भी एडमिट कार्ड है वो आप लोगों को 10 तारीख तक में आप लोगों को यानी कि 10 दिसंबर को एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों ने यदि आप लोग यहाँ पे सिलेबस कंप्लीट नहीं किया है, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है और अभी तक आप लोगों ने अच्छी तरीके से पढ़ाई नहीं की है, तो जल्द से जल्द आप अपने पढ़ाई पर फोकस कीजिए आप लोगों का, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक आ गया है। और बता दूं कि आप लोगों का जो भी एग्ज़ाम है आप लोगों का तेरह तारीख यानी कि तेरह दिसंबर से आप लोगों का एग्ज़ाम स्टार्ट है। तो दोस्तों आप लोगों का जो फर्स्ट दिन होने वाला है वो आप लोगों का ड्राइंग का यहाँ पे एग्जामिनेशन होने वाला है। तो आप लोगों का जो भी यहाँ पे फर्स्ट यहाँ पे पहला दिन जो एग्ज़ाम होगा ड्राइंग का ही होगा। तो आप लोग जल्द से जल्द तैयार रहें एग्ज़ामिनेशन के लिए। और बता दें कि आप ला का आप लोगों का जो भी यहाँ पे एग्ज़ामिनेशन होने वाला है वो आप लोगों को ऑनलाइन के माध्यम से एग्ज़ाम होने वाला है। तो दोस्तों ऑनलाइन में कैसे आप लोगों को एग्ज़ाम देनी होगी, तो दोस्तों बता दूं कि ऑनलाइन में आप लोगों को चार विकल्प दिए जाएंगे, आपको उसमें से किसी एक विकल्प का चयन करना होगा। इसी तरह से आप लोगों का एग्जामिनेशन होने वाला है। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें कि आप लोगों का जो भी एग्जामिनेशन फॉर्म भरा जाएगा उसमें से क्या-क्या आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, यदि आप लोग ये जानना चाहते हैं तो मैं आगे इसका वीडियो बना दूंगा, यदि आप लोग कमेंट करते हैं तो। तो यदि आप लोग को ज़रूरत है कि बिहार आईटीआई या कोई भी आईटीआई में एग्जामिनेशन फॉर्म भरने में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, यदि इसका भी वीडियो बनाए तो आप लोग कमेंट कीजिए, मैं इसका भी वीडियो आगे लेकर आऊँगा कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को लगने लगेगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा और जानकारी अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।